तो हे गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत ही सही होंगे। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले कि अपने मोबाइल फ़ोन को फुल reset कैसे किया जाता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हो अपने मोबाइल फ़ोन को फुल reset करना तो फिर आज के इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा स्टेप बाय स्टेप देखते जाना। अगर आप वीडियो को स्किप करोगे या फिर आप वीडियो को कट करोगे तो फिर आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसलिए दोस्तों वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिएगा। एंड दोस्तों अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज के इस वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों अपने मोबाइल फ़ोन को फुल reset करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, तो आज के इस वीडियो को एंड तक देखना है एंड उसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन करना है। तो चलिए फटाफट से यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन करता हूँ। और जैसे दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग्स को ओपन करोगे, यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का सेटिंग्स ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे के साइड स्क्रॉल डाउन करके जाना है। जैसे आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके जाओगे, सबसे नीचे में यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो आपको एक ऑप्शन देखने को मिला है एडिशनल सेटिंग्स, इस पर आप क्लिक करना है। जैसे आप एडिशनल सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने फिर से एक नया पेज आ जाएगा एंड यहाँ पर भी आपको मल्टीपल ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो सिंपली आपको क्या करना है, सबसे नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करके आ रहा है, यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो बैकअप एंड reset का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप बैकअप एंड reset के ऊपर क्लिक करोगे फिर से आपके सामने कुछ पेज आ जाएंगे एंड यहाँ पर भी आपको तीन से चार ऑप्शन मिल जाते हैं। तो सिंपली आपको रीसेट फ़ोन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप रीसेट फ़ोन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहले रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स और उसके बाद आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स एंड उसके बाद आपको इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन मिलता है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हो अपने मोबाइल फ़ोन के नेटवर्क सेटिंग्स को यहाँ से reset करना तो आप यहाँ से वो भी कर सकते हो, और अगर आप चाहते हो सेटिंग्स को reset करना तो आप यहाँ से अपने सेटिंग्स को भी reset कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो अपने मोबाइल फ़ोन को फुल reset करना तो यहाँ पर आपको इरेज ऑल डेटा के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ से इरेज ऑल डेटा के ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन का पासवर्ड यहाँ से इंटर कर देना है। जो भी आपने लॉक स्क्रीन पर अपना पासवर्ड रखा है उसको इंटर करना है। जैसे आप इंटर करोगे आपका मोबाइल फ़ोन यहाँ से स्विच ऑफ हो जाएगा और उसके बाद दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन नया तरीके से ओपन होगा, जिसके बाद आपको फिर से अपने मोबाइल फ़ोन का पूरी तरह से यहाँ से ओपन कर लेना है एंड उसके बाद आपका मोबाइल फ़ोन पूरी तरह से फुल reset हो जाएगा। तो I hope कि आप लोगों को सारी बात समझ में आ गई होगी और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने सीख लिया होगा कि अपने मोबाइल फ़ोन को फुल reset कैसे किया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल भी लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लेना। मिलते कुछ ऐसे हेल्पफुल वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपने ख्याल रखिए। Have a nice day, good bye.